नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से RojgarSamachar में। मैं हूं मनोज कुमार। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नई जानकारी। दोस्तों, Bihar state power holding company limited ने JTO यानी जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर रिक्रूटमेंट 2024 के लिए ऑनलाइन फॉर्म को रीओपन किया है। यानी अगर आप इन पदों के लिए आवेदन करने से चूक गए थे तो ये आपके लिए एक गोल्डन चांस है। तो पदों से संबंधित एक बार फिर से संपूर्ण जानकारी यहाँ आपके लिए बता रहे हैं। चैनल पर हमारे साथ अंत तक बने रहें, साथ ही वीडियो को एक लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें लेटेस्ट RojgarSamachar डेली हिंदी में जानने के लिए। साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। आओ शुरुआत करें नए कल की। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं जानकारी की तरफ। दोस्तों, यहाँ हम Bihar state power holding company limited की वेबसाइट पर आ चुके हैं। यहाँ नोटिफिकेशन का एक लिंक दिया गया है। इसके साथ ही यहाँ इस पेज पर आपको दिखाई देगा apply online for external recruitment. यहाँ एडवर्टाइजमेंट नंबर 2/2024 दिया गया है। इस पर आपको क्लिक कर देना है, जिसे यहाँ हमने पहले से ही डाउनलोड किया हुआ है। Bihar state power holding company limited के द्वारा employment notice number 2/2024 junior electrical engineer GTO के पदों के लिए ऑनलाइन मोड में आवेदन मांगे जा रहे हैं भारतीय नागरिकों, महिला और पुरुष दोनों से। इसकी subsidiary company Bihar state power transmission company limited यानी BSPTCL के हेड ऑफिसेज और फील्ड ऑफिसेज के अंतर्गत JEE GTO के टोटल यहाँ पर जो पद हैं वो 40 हैं, जिनमें से EWS के 4 हैं, SC के 12 हैं, ST के 2 हैं, EBC के हैं 12 और BC के 10 पद हैं। तो यहाँ क्वालिफिकेशन जो रखी गई है 3 साल का फुल टाइम डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल में होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट कॉलेज से, जो कि स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव्ड होना चाहिए AICT के द्वारा। तो संबंधित जो क्वालिफिकेशन है ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक आपके पास हर हाल में होनी चाहिए। प्रोबेशन जो होगा यहाँ पर 3 साल का होगा सेलेक्टेड कैंडिडेट को। During probation period performance is not found satisfactory, probation period may be extended. तो ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ रेमुनरेशन जो प्रोबेशन पीरियड के तहत दिया जाएगा, पहले साल में 25,900 से 48,900 पे बैंड के अंतर्गत कंसोलिडेटेड मंथली सैलरी 25,900 दी जाएगी। एक साल कंप्लीट हो जाने के बाद में लेवल 8 के अंतर्गत रेगुलर पे स्केल साथ में 7 CPC के अकॉर्डिंग और अन्य जो भत्ते दे होंगे वो लागू कर दिए जाएंगे।
एज लिमिट 31 मार्च के आधार पर कम से कम 18 साल है और मैक्सिमम अनरिजर्व के लिए 37, SC ST के लिए 42, BC EBC के लिए 40 और अनरिजर्व कैटेगरी की महिलाओं के लिए 40 अधिकतम आयु सीमा रखी गई है, जबकि दिव्यांगजनों को 10 साल तक की अतिरिक्त छूट दी जाएगी। SC ST को 5 साल की, BC EBC को 3 साल की अतिरिक्त छूट दी जाएगी। तो यहाँ रिजर्वेशन केवल उन कैंडिडेट को ही दिया जाएगा जो कि बिहार राज्य के मूल निवासी हैं। इसके अलावा जो एप्लीकेशन फीस रखी गई है, अनरिजर्व्ड BC EBC को 1500, SC ST, दिव्यांगजन और बिहार राज्य की मूल महिलाओं को 375 फीस पेमेंट करनी होगी। ऑनलाइन मोड में credit card, debit card, net banking, UPI के माध्यम से फीस पूरी तरह नॉन रिफंडेबल होगी। Fees will be accepted through online payment only. Offline में आपको फीस का पेमेंट नहीं करना है। मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ कंप्यूटर आधारित एक टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा, रिटन एग्जामिनेशन, जिसकी सूचना या डेट की बारे में अलग से आयोग द्वारा आपको सूचित किया जाएगा आपके मोबाइल नंबर, ईमेल के थ्रू। तो यहाँ CBT जो होगा मल्टीपल बैचेज में होगा और minimum qualifying marks written examination में जो होंगे, अनरिजर्व के लिए 40% मार्क्स लाने होंगे, BC के लिए 36.5, EBC के लिए 34%, SC ST और फीमेल कैंडिडेट्स को और दिव्यांगजनों को 32% मार्क्स यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन में लाने होंगे, तभी उनको क्वालिफाई माना जाएगा। जो कैंडिडेट रिटन एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर लेंगे उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ऐसे कैंडिडेट जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सफल होंगे उनको फाइनल मेरिट लिस्ट में जगह दी जाएगी। यहाँ पर जो सिलेबस रखा गया है CBT से संबंधित, इस एडवर्टाइजमेंट के अंत में आप देख सकते हैं। तो यहाँ ये पहले जो डेट रखी गई थी ऑनलाइन आवेदन करने की 30 अप्रैल थी और टेंटेटिव ऑनलाइन एग्जामिनेशन की डेट मई जून 2024 थी, लेकिन अब इन सभी को कैंसिल कर दिया गया है। नई जो डेट है आवेदन करने की 15 अक्टूबर 2024 तक अब इन पदों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं bsphcl.co.in पर जाकर। अप्लाई करना है तो केवल ऑनलाइन मोड में ही आवेदन करने होंगे 10-15 अक्टूबर 2024 तक। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए और रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास में वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि आपके और आयोग के बीच में जो भी कम्युनिकेशन होगा इन दोनों के माध्यम से ही किया जाएगा।